नमस्कार दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं चने की कुछ उन्नतशील प्रजातियों की, जिनकी बुआई करके आप काफ़ी अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। जो किस्में हमने शामिल किया है पूसा संस्थान द्वारा निकाली गई उन्नतशील प्रजातियां हैं और अलग-अलग क्षेत्र के लिए अलग-अलग किस्मों को हमने चयन किया है, जिनकी बुआई आप अलग-अलग क्षेत्र में करके भी बढ़िया उपज ले सकते हैं। मैं हूं सतीश, आप देख रहे हैं एग्री एडवाइज। चलिए इन पांचों किस्मों के बारे में हम बात करते हैं। पहली जो हमने किस्म ली है वो है बीजी तीस बाईस, एक काबुली चना है। सन 2015 में इस किस्म को लॉन्च किया गया था। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली और उत्तर प्रदेश के यदि आप निवासी हैं तो इसकी बुआई कर सकते हैं। सिंचित क्षेत्र के लिए एक अच्छी प्रजाति है और इस प्रजाति से आपको एक एकड़ में सात कुंतल तक उत्पादन मिल जाएगा, यानी हेक्टेयर में आपको 18 कुंतल तक ये उत्पादन देने की क्षमता रखती है। पकने में 145 दिन का समय ले लेती है। 100 ग्राम दानों के वजन का बात किया जाए तो 38 ग्राम तक लगभग वजन होता है, यानी मोटे और बड़े आकार के दाने होते हैं। अक्टूबर के मध्य तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं और क्योंकि लंबी अवधि की है तो इसलिए अक्टूबर के मध्य के बाद यदि आप बुआई करते हैं तो उत्पादन घट जाएगा। तो आपके लिए एक अच्छी प्रजाति है। यदि हम अगली प्रजाति की बात करें तो ये है बीजी तीस तैंतालीस, एक देसी किस्म है। सन 2018 में इसे विकसित किया गया था। उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल के लिए अच्छी प्रजाति है। असिंचित और बरानी क्षेत्र में इसकी बुआई करके बहुत अच्छा उत्पादन लिया जा सकता है, क्योंकि असिंचित क्षेत्र में यदि आप बुआई करते हैं तो साढ़े छः कुंतल तक प्रति एकड़ उत्पादन ये आपको दे देगी। यदि आप सिंचित क्षेत्र में बुआई करते हैं तो सात कुंतल तक आपको इस प्रजाति से उत्पादन मिल जाएगा, यानी सामान्य रूप से यदि बात की जाए तो सोलह से बीस कुंतल प्रति हेक्टेयर आपको इससे उत्पादन मिल जाएगा। सामान्य और मध्यम आकार के दाने होते हैं। सौ दानों का वजन लगभग तेईस ग्राम के करीब करीब होता है। एक सौ तेईस, एक सौ तीस दिन में ये किस्म पककर तैयार होती है। तो इसलिए यदि आप असिंचित क्षेत्र के निवासी हैं तो इस किस्म की बुआई करके आप काफ़ी अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। तीसरी किस्म की यदि हम बात करें तो ये महाराष्ट्र और कर्नाटक के लिए काफ़ी अच्छी प्रजाति है। इसका नाम है बी जी डी एक सौ ग्यारह एक। देसी किस्म है। सन 2018 में इसको भी विकसित किया गया है। एक बहुत उन्नतशील प्रजाति जो है आपके क्षेत्र के लिए मानी जा सकती है। इसकी उपज की बात की जाए तो छः कुंतल तक आपको एक एकड़ में उपज दे देती है, यानी हेक्टेयर में आपको लगभग सत्रह कुंतल के करीब उत्पादन देने की ये किस्म क्षमता रखती है। पकने की अवधि बहुत कम है, यानी पंचानवे दिन में ही पककर तैयार हो जाती है। और सौ दानों के वजन की बात की जाए तो पच्चीस ग्राम तक लगभग आसपास इसका वजन निकल आता है। मोटे और बड़े दाने होते हैं। तो यदि आप इस क्षेत्र के महाराष्ट्र और कर्नाटक जैसे क्षेत्र के रहने वाले हैं तो BGD 111 प्रजाति आपके लिए काफ़ी अच्छी साबित हो सकती है। अगली जो चौथी प्रजाति हमने ली है वो बीजी तीस बासठ है, जिसको पूसा पार्वती नाम दिया गया है। एक देसी किस्म है, सन 2020 में इसे लॉन्च यानी इसी वर्ष इसको लॉन्च किया गया है। मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, उदयपुर क्षेत्र, उत्तर प्रदेश के दक्षिणी क्षेत्र और छत्तीसगढ़ में इस किस्म की बुआई की जा सकती है। मध्य प्रदेश के लिए काफ़ी अच्छी प्रजाति साबित हो सकती है। सिंचित क्षेत्र के लिए इसकी बुआई कर सकते हैं। प्रति हेक्टेयर यदि उपज की बात की जाए तो 23 कुंतल तक उपज देने की इसकी क्षमता है। प्रति एकड़ लगभग 9 कुंतल के आसपास आपको उत्पादन दे देगी। पकने की अवधि करीब करीब 112 दिन होती है। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि फ्यूजेरियम, जड़ सड़न, ठूंठ रोग, मुरझाना जैसी समस्याएं जो आती हैं, ये इस रोगों के प्रतिरोधी किस्म है, तो आपके लिए काफ़ी अच्छी प्रजाति है। इसकी उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में भी बुआई की जा सकती है। उत्पादन थोड़ा कम हो सकता है, लेकिन ये उत्तर प्रदेश में भी बुआई कर की जा सकती है। इसके बाद जो हमने पांचवी किस्म लिया है वो है पूसा दस दो सौ सोलह यानी दस हज़ार दो सौ सोलह, जिसको चिपकी नाम दिया गया है। एक देसी किस्म है, सन 2020 यानी इसी वर्ष इसको लॉन्च किया गया है। मध्य प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश, राजस्थान जैसे क्षेत्र में इसकी बुआई करके काफ़ी अच्छा उत्पादन लिया जा सकता है। इसकी यदि एक एकड़ की बात उत्पादन की की जाए तो 9 कुंतल तक आपको उपज दे देगी। हेक्टेयर में लगभग 23 कुंतल तक उत्पादन देने की क्षमता रखती है। बरानी क्षेत्र के लिए अच्छी किस्म है, यानी असिंचित क्षेत्र में यदि आप रहते हैं तो ये किस्म आपके लिए बेहतर साबित हो सकती है और सबसे अच्छा उत्पादन देने की क्षमता भी रखती है। पकने की अवधि मात्र 106 दिन है, यानी 106 दिन में ही ये पककर तैयार हो जाती है। और सबसे अच्छी बात इसकी ये हमें लगी कि इसमें फ्यूजेरियम, मुरझाना, जड़ सड़न, ठूंठ रोग और फली छेदक जैसे कीटों के प्रति प्रतिरोधी किस्म है, तो आपके लिए काफ़ी अच्छी साबित हो सकती है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई जानकारी में। धन्यवाद।